नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक सीपीसी को कैसे आसानी से समझा जाता है, कैसे पढ़ा जाता है और कैसे याद किया जाता है लॉजिकली मैं आपको आज इस लेक्चर के अंदर एक चीज आपको समझाने वाला हूं जो आपको लाइफ में अपना CPC code of civil procedure 1908 को पढ़ने के लिए बहुत काम आएगी। आपके प्रैक्टिसिंग एडवोकेट के तौर पे कैरियर के अंदर भी काम आएगी। अगर आप कोई जुडिशरी के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो ना, उसमें भी बहुत ज्यादा काम आएगी। अगर कोई आप पब्लिक प्रोसिक्यूटर का एग्जाम देने वाले हो और कोई भी लॉ ऑफिसर का एग्जाम देने वाले हो जी, जिसमें आपका सीपीसी नाम का subject, code of civil procedure नाम का सब्जेक्ट आना ही आना है, और 99.9% हर एक एग्जाम के अंदर और हर एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट को यह चीजें तो पता होनी चाहिए। अगर कोई एडवोकेट ये चाहता है कि यार मैं सक्सेसफुल एडवोकेट बनना चाहता हूं और सीपीसी बिना पढ़े, आईपीसी बिना पढ़े, सीआरपीसी बिना पढ़े, कॉन्स्टिट्यूशन बिना पढ़े, एविडेंस बिना पढ़े, अगर आप सक्सेसफुल लॉयर बनना चाहते हो तो सॉरी, ये आपका सपना जो है हमेशा सपना रह जाएगा, याद रखिएगा। इसलिए मैं आपको हमेशा इस बात पे जरूर फोकस, अ, एक जरूर करता हूं। तो सबसे पहली बात, आपको सीपीसी आसानी से पढ़ने से ना, पढ़ने से पहले एक बात तो अपने दिमाग में क्लियर कर लो कि भाई जनरल बातें जो होती है ना civil मुकदमे के अंदर, civil cases के अंदर, civil सूट्स के अंदर, वो क्या होती हैं। आपको पता होना चाहिए कि दो पार्टीज होती हैं, एक plaintiff और एक defendant. plaintiff कौन होता है? जो सूट फाइल करता है, जो केस दर्ज करता है किसी के खिलाफ में। अब जिसके खिलाफ में केस दर्ज होता है उसको हम क्या बोलते हैं? defendant बोलते हैं। जो अपना आ, सब, आ, सबूत लेके कोर्ट में आएगा कि जैसा देखो plaintiff ने मेरे खिलाफ केस फाइल करा है ना, ये झूठा है, ये मक्कार है, इसने मेरे खिलाफ झूठा केस दरा है, मतलब कि जवाब देगा कि जो plaintiff ने केस दर्ज करा है, जिसके खिलाफ में करा है, वो व्यक्ति defendant बनके कोर्ट के अंदर आता है। ये तो हर किसी को बात पता होगी, plaintiff और defendant. अब यहां पे एक क्वेश्चन दिमाग में आता है कि सर क्या एक से ज्यादा plaintiff किसी केस में हो सकते हैं या एक से ज्यादा defendant किसी केस में हो सकते हैं? जी हां, मेरा आंसर होगा बिल्कुल हो सकते हैं। सर ये कहीं लिखी हुई है बात? हां, ऑर्डर नंबर वन रूल वन में plaintiff को बोला हुआ है कि भैया जितने मर्जी plaintiff है ले आओ, और हमारा ऑर्डर नंबर वन रूल थ्री में लिखा हुआ है जितने मर्जी defendant है ले आओ, बात खत्म हो जाती है। ये हमारा एक क्वेश्चन क्लियर हो जाता है। अब अगला क्वेश्चन दिमाग में आता है कि सर अगर मान लेते हैं कि अगर कोई भी केस चल रहा है, सूट चल रहा है हमारा कोर्ट के अंदर, और वहां पे हमने किसी एक plaintiff को एज अ पार्टी के रूप में एड ऑन नहीं करा, मतलब किसी plaintiff को ऐड करना चाहिए था, दो या तीन plaintiff थे, उनमें से किसी एक plaintiff को plaintiff ने अपना केस डाल दिया और बहुत सारे defendant थे, किसी ए बी सी डी, लेकिन किसी एक defendant ने अपना केस फाइल कर दिया और बाकियों को defendant पार्टी के रूप में सूट के अंदर नहीं बनाया। और कोर्ट ने क्या करा, कोर्ट ने अपना ऑर्डर भी पास कर दिया या कोई जजमेंट पास कर दिया या कोई डिक्री पास कर दी। तो आ, सर अब मेरा क्वेश्चन ये है कि ऐसा कोर्ट के द्वारा जो ऑर्डर पास करा गया है, डिक्री पास करी गई है, जजमेंट पास करा गया है, तो क्या ये नल एंड वॉइड नहीं होगा? क्यों भैया कि plaintiff को जो और plaintiff थे और लोग बचे हुए थे एज अ पार्टी बनने के लिए, उनको तो पार्टी बनाया ही नहीं, या और लोग जो defendant थे उनको पार्टी बनाना चाहिए था एज अ defendant के रूप में, उनको बनाया ही नहीं। मेरा आंसर होगा यहां पे कोर्ट का दिया हुआ ऑर्डर, कोर्ट का दिया हुआ जजमेंट, कोर्ट का दिया हुआ डिक्री हमारी नल एंड वॉइड डिक्लेयर नहीं होगी। ये बात सर कहां पे लिखी हुई है? ऑर्डर नंबर वन रूल नंबर नाइन, ये बात पढ़ोगे क्लियर हो जाएगी बात, सीधी सी बात है। अब एक और क्वेश्चन आता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालिएगा। यहां पे जो है एक शब्द आता है नेसेसरी पार्टी, हमारे civil कानून के अंदर, civil लॉज के अंदर, CPC के अंदर, और जो लोग civil लॉयर है ना उनके लिए भी बहुत जरूरी है, और जो एडवोकेट, जो अपना कोई भी लॉ ग्रेजुएट है या कोई एडवोकेट है अपना जुडिशरी की तैयारी करे उनके लिए भी जरूरी है। तो एक वर्ड आता है नेसेसरी पार्टी, एक वर्ड आता है प्रॉपर पार्टी। अब ये दो शब्द जो है ना आप लोगों को बहुत कंफ्यूजिंग लग रहे होंगे, लगते होंगे या आप सुनने के बाद लग रहे होंगे, लेकिन बहुत सिंपल सी बात है। नेसेसरी पार्टी नाम का जो शब्द का जिक्र करा हुआ है ना, आप अगर ऑर्डर नंबर वन रूल नंबर नाइन का प्रोवाइजो पढ़ोगे, वहां पे लिखा हुआ है कि अगर कोई भी कोर्ट के द्वारा ऑर्डर दिया हुआ है, जजमेंट पास करा है या डिक्री पास करी हुई है, तो as per order number one rule number nine proviso, ऐसा कोर्ट का दिया हुआ ऑर्डर को नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। इसको मैं बहुत आसानी से एक एग्जांपल के रूप में समझा देता हूं, जीवन भर आप ये चीज को भूलोगे नहीं। सबसे पहली बात, ए बी सी डी अपने भाई बहन थे, यानी कि ए बी सी अपना तीनों भाई थे, डी उनकी एक बहन थी, बात खत्म हो जाती है। तो ये चार लोग थे। अब ए बी सी ने अपना एक षड्यंत्र रचा कि भाई सुन, ए बी सी ने आपस में बातचीत करी, ए नाम का व्यक्ति कहता है कि बी और सी भाई मैं ना तुम्हारे खिलाफ कोर्ट में केस कर दूंगा और, अ, प्रॉपर्टी का पार्टीशन के लिए, ये एक हमारी प्रॉपर्टी है, इसको ना हम तीनों ही खा जाएंगे, अपनी बहन को हम कुछ नहीं दे रहे, भाड़ में जाने दो उसे, ठीक है। तो ए, अ, ए कहता है कि मैं जो है बी और सी तेरे खिलाफ केस कर दूंगा, कोर्ट हमारे फेवर में जजमेंट दे देगा, फिर हम आपस में अपना बंटवारा प्रॉपर्टी का कर लेंगे, क्योंकि फिर अगर डी भागी भागी आई भी आएगी भी ना तो हमारे पे डिग्री तो होगी, जजमेंट तो होगा, ये देख कोर्ट ने हमारे बी, ए बी सी के फेवर में ही जजमेंट दिया है, हम तीनों ही इस प्रॉपर्टी के हिस्सेदार है, तेरा कोई हिस्सा नहीं है, और बहन को हम अपनी प्रॉपर्टी का में से एक रुपए का भी हिस्सा नहीं देंगे। ऐसा इन्होंने षड्यंत्र रचा, वही इन्होंने कोर्ट में करा। कोर्ट में ए नाम के व्यक्ति ने बी और सी को, अ, पार्टी बना के, अ, केस फाइल कर दिया, सूट फाइल कर दिया प्रॉपर्टी का पार्टीशन के लिए कि जज साहब ये एक प्रॉपर्टी है, इसमें ए, मैं ए हूं, मेरा इतना हिस्सा आप मेरे को डिक्लेयर कर दो, बी का हिस्सा इतना डिक्लेयर कर दो, सी का हिस्सा इतना डिक्लेयर कर दो, बात खत्म। अब यहां पे एक क्वेश्चन बताओ, यहां पे डी नाम की जो इनकी बहन है इसको भी पार्टी बनाना चाहिए था या नहीं चाहिए था? आप लोग बताओ खुद भाई, डी का भी तो हिस्सा है अपना प्रॉपर्टी के अंदर, उसको पार्टी बनाना चाहिए था नहीं चाहिए था? और ए बी सी ने षड्यंत्र रच के पार्टी बनाया ही नहीं है कि एक और defendant थी जिसका नाम था डी, ठीक है। अब लेकिन कोर्ट के सामने ये बात आई नहीं, ना ही plaintiff ने उजागर करी ये बात कोर्ट के अंदर, ना ही बी और सी जो defendant थे उन्होंने उजागर करी ये बात। अब कोर्ट को सपने थोड़ी ना आ रहे हैं भाई कि एक डी नाम की व्यक्ति भी थी और डी को कुछ पता ही नहीं है, वो अपने घर में बिजी है या अपने काम धंधे में बिजी है कि यहाँ पे इसके भाई जो है षड्यंत्र रच के प्रॉपर्टी अपना हड़पना चाहते हैं, इतनी सी बात आ जाती है। फिर इस केस के अंदर कोर्ट ने अपना ऑर्डर पास कर दिया, कोर्ट ने अपनी डिक्री पास कर दी, कोर्ट ने अपना जजमेंट पास कर दिया, कुछ भी पास कर रहा हूं इसलिए मैं तीनों शब्द बोल रहा हूं कि भाई ये प्रॉपर्टी जो है ए को इतनी मिलेगी, बी को इतनी मिलेगी, सी को इतनी मिलेगी, बात खत्म हो जाती है। अब यहां पे रोल प्ले होता है कि क्या ऐसा कोर्ट के दिया हुआ ऑर्डर, कोर्ट का दिया हुआ जजमेंट, कोर्ट की दी हुई डिक्री क्या यहां पे अमान्य घोषित होगी या नहीं होगी। इसी वजह से मैंने आपको वही बताया था ऑर्डर नंबर वन रूल नंबर नाइन का प्रोवाइजो में साफ लिखा हुआ है कि अगर कोई भी सूट के अंदर, civil सूट के अंदर मैं बात कर रहा हूं, कोई भी केस के अंदर, civil केस की मैं बात कर रहा हूं, किसी नेसेसरी पार्टी को आपने एड ऑन नहीं करा, आपने नेसेसरी पार्टी को एज अ पार्टी के रूप में, भले ही वो plaintiff के तौर पे हो, भले ही वो defendant के तौर पे हो, अगर आपने नहीं बनाया, नहीं एड ऑन करा और कोर्ट ने कोई जजमेंट दे दिया, तो वो कोर्ट का जजमेंट जो है, ऑर्डर जो है और डिक्री जो है अमान्य घोषित होगी, बात खत्म हो जाती है। इतनी सी बात आ गई। तो हमारे केस में डी नाम की जो महिला थी, बहन थी ए बी सी की, वो डी नाम की व्यक्ति कौन मानी जाएगी? नेसेसरी पार्टी मानी जाएगी। नेसेसरी पार्टी, पार्टी का सिंपल शब्द में क्या होगा? कोई भी ऐसा व्यक्ति, कोई भी ऐसी पार्टी जो केस की सुनवाई में एड ऑन होना एज अ plaintiff के रूप में, एज अ defendant के रूप में बहुत जरूरी थी, उस पार्टी के बगैर कोर्ट जो है जजमेंट पास कर ही नहीं सकता था, डिक्री पास कर ही नहीं सकता था, ऑर्डर पास कर ही नहीं सकता था। तो ऐसे व्यक्ति को, ऐसे इंसान को, ऐसी पार्टी को हम क्या बोलते हैं? नेसेसरी पार्टी बोलते हैं। और अगर कोई भी कोर्ट ऐसा ऑर्डर पास करता है, जजमेंट पास करता है, डिक्री पास करता है बिना नेसेसरी पार्टी को एड ऑन हुए बगैर, तो ऐसा कोर्ट का ऑर्डर, डिक्री, जजमेंट अमान्य घोषित होगी, वॉइड घोषित होगी, नल एंड वॉइड घोषित होगी, बात खत्म हो जाती है। ये बात कहां लिखी है? ऑर्डर नंबर वन रूल नंबर नाइन के प्रोवाइजो में यह बात लिखी है, याद रखना। अब जो order number one rule number nine के प्रोवाइजो के ऊपर वाली जो मैं बात कह रहा हूं, उसका क्या मतलब होगा? उसका मतलब बता रखा है प्रॉपर पार्टी के अंदर, प्रॉपर पार्टी के अंदर। फॉर एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको एक एग्जाम्पल के रूप में प्रॉपर पार्टी का भी दो मिनट के अंदर मतलब समझा देता हूं। प्रॉपर पार्टी कौन होती है? फॉर एग्जाम्पल के रूप में ए बी सी डी अपना भाई बहन थे, वही पुराने वाले एग्जांपल, ए बी सी अपना भाई थे, डी उनकी बहन थी। अब ये चारों ने अपना प्लानिंग करी कि भाई देखो मेरे को अपना हिस्सा चाहिए, मैं अब अपना बड़ा हो गया हूं, मैं कहीं और शिफ्ट हो रहा हूं, तो ये प्रॉपर्टी है, इसका हिस्सा कर लेते अपना अपना आधा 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 जो भी बनता है हमारा, आ, तो अपना तुम अपना अपना हिस्सा लेके अपना अपना अब जो मर्जी करो, बात खत्म। और कोर्ट के अंदर केस डाल दिया ए नाम के व्यक्ति ने, बी सी डी और एक ई नाम के व्यक्ति को भी एज अ पार्टी बना दिया, ठीक है जी। अब इस केस के अंदर ई का भी कोई ना कोई यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट था, प्रॉपर्टी के अंदर इंटरेस्ट था कि यहाँ पे मान लेते हैं डी जो बहन थी वो कहने वाली थी कि भाई जब मेरे हिस्से में प्रॉपर्टी आ जाएगी ना तो ई नाम के व्यक्ति मैं अपनी प्रॉपर्टी जो मेरे हिस्से में आएगी मैं तुझे बेच दूंगी, तो ई का भी कोई ना कोई इंटरेस्ट आ गया, सीधी बात है, ये समझ लीजिए। अब इस केस के अंदर यहाँ पे हिस्सा किस किस को मिलने वाला था? ए बी सी डी को। ई का तो कोई भी मतलब ही नहीं है, वो तो जब हिस्सा मिलेगा जबकि जब बाद में बात आएगी, लेकिन यहां पे पार्टी के रूप में ई को भी पार्टी बना दिया। अब आप लोग मुझे बताओ कि यहां पे अगर ई नाम का व्यक्ति को इस पर्टिकुलर केस के अंदर होता या नहीं होता, यहां पे कोर्ट के अंदर जो कोर्ट जजमेंट पास करता उसमें कोई इफेक्ट होता? बताओ जरा भाई, ई का तो कोई मतलब ही नहीं है अभी तो। कोई प्रॉपर्टी का जब हिस्सा कहीं पे हिस्सा जो बटेगा, अगर कोर्ट हिस्सा बांटेगा तो वो ए बी सी और डी के अंदर ही तो हिस्सा बांटेगा, ई का तो कोई मतलब ही नहीं है अभी। तो इस केस में यहां पे ई नाम के व्यक्ति को बोला जाता है मिसजॉइंडर पार्टी, कि यहां पे इसको जो है गलती से एज अ पार्टी बना दिया है, या ये इसको हम प्रॉपर पार्टी मानते हैं।
प्रॉपर पार्टी का मतलब सीधे शब्दों में आप ये समझिएगा, एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसी पार्टी, एक ऐसा इंसान जिसको जब कोर्ट जजमेंट अपना देगा तो वहां पे ई नाम का व्यक्ति पार्टी हो तो ठीक है, ना हो तो ठीक है, लेकिन कोर्ट का दिया हुआ जजमेंट, कोर्ट का दिया हुआ ऑर्डर, कोर्ट का दी हुई डिक्री को कोई इफेक्ट नहीं करेगा, इसको बोला जाता है प्रॉपर पार्टी। तो ऐसे केस में अगर प्रॉपर पार्टी को एड ऑन नहीं करा जाता है plaintiff के रूप में या defendant के रूप में, तो जब कोर्ट का दिया हुआ कोई भी जजमेंट, कोई भी डिक्री, कोई भी ऑर्डर अगर कोर्ट पास करता है तो वहां पर उस ऑर्डर को, उस डिक्री को, उस जजमेंट को नल एंड वॉइड डिक्लेयर नहीं करेंगे। यह बात हमारे ऑर्डर नंबर वन रूल नंबर नाइन में लिखी हुई है। प्रोवाइजो में अलग बात लिखी है। प्रोवाइजो में लिखा है कि अगर नेसेसरी पार्टी को एड ऑन करे बगैर तुमने कर दिया भाई तो वॉइड है, अगर प्रॉपर पार्टी को एड ऑन करे बिना तुमने जजमेंट दे दिया कोर्ट ने तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई नल एंड वॉइड डिक्लेयर नहीं होगा। तो ये एक बेसिक मतलब होता है। बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको बहुत सीपीसी के एक जनरल बातें बताई हैं। तो अगर आपको सीपीसी बहुत आराम से पढ़नी है, बहुत अच्छे से पढ़नी है, बहुत ईजी शब्दों में पढ़नी है, तो मेरा रिकमेंडेशन आपका यही होगा कि ज्यादा टाइम नहीं बचा है, पांच जून दो हज़ार तेईस तीन बजे से मैं सीपीसी साथ में लिमिटेशन एक्ट ये दो सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा। अपने आप में आप थोड़ा सा लॉजिकली बताओ, अगर आप कहीं पे कोई भी बुक लेने जाओगे वो भी आपकी पांच सौ आठ सौ रुपए की एक बुक आएगी, ठीक है, पीवाईक्यू वगैरह की, एमसीक्यूज की। इसके बाद आप कहीं भी फोटोकॉपी नोट्स के लिए जाओगे, वो भी अगर 500 पेज के नोट्स हुए, एक रुपए फोटोकॉपी के हिसाब से 300-400 रुपए भी आपके मान लेते हैं फोटोकॉपी में लग जाएंगे, टोटल आपका 1500 रुपए तक का खर्चा हो गया। इसके बाद अब यहां पे जो है आप आ, कोई भी अपना नोट्स पढ़ने के साथ साथ मान लेते हैं आप कोई बेरक परचेज करोगे, बेरक पढ़ने के साथ साथ आप अगर कोई भी एक रेफरेंस बुक्स का इस्तेमाल करोगे, रेफरेंस बुक्स ऐसे थोड़े ना कि केवल एमसीक्यू पढ़ने लग जाओ या कोई previous year MCQ previous year की कॉपी लेने लग जाओ या नोट्स की कॉपी लेने लग जाओ, उसके बाद आपको नोट्स पढ़ने के बाद सारी सीपीसी आ जाएगी। भाई नोट्स के अंदर जो बात लिखी होती है ये बात क्यों लिखी है, इसका क्या लॉजिकल रीजनिंग है, इसके एक एग्जांपल देके मेरे को कोई टीचर समझाए, ये भी सब चीजें जरूरी है ना। तो मोटा मोटा आपका दो हजार रुपए का खर्चा हो गया। अब आप लोग बताओ कि दो हजार रुपए में आप कोई टीचर हायर कर सकते हो, अपना सीपीसी आपको पढ़ा सके, और ऐसा टीचर जो आपको एक्सपीरियंस्ड टीचर हो, जो आपको चार पांच सालों से पढ़ा रहा हो, जिससे जिसका एक अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड हो कि जिससे दस या पंद्रह बच्चों का सिलेक्शन अपना judiciary exams में हो भी चुका हो, सिर्फ दो हजार रुपए में एक्स्ट्रा, मतलब दो हजार रुपए का आपकी जेब से खर्च हो गया ना बुक्स वगैरह नोट्स वगैरह में, और दो हजार रुपए देके आप और अपना टीचर हायर कर सको। नो, तो इसीलिए मैं आपको कहूंगा कि सही जगह पे आपको अपना अप्रोच, अपना पैसा लगाना चाहिए। सिर्फ आपको ये लगे कि भाई बहुत ज़्यादा महंगा है, भाई चार हज़ार रुपये में मैं आपको सारे के सारे लाइव क्लास, Recorded Classes दूंगा, इसमें आपको नोट्स का मटेरियल दूंगा, पीवाईक्यू दूंगा, मेंस के क्वेश्चंस दूंगा, जो लेटेस्ट अमेंडमेंट्स आएंगे। हाँ, अगर लेटेस्ट अमेंडमेंट्स आपको पढ़नी है, Case Laws आपको पढ़नी है, उसकी बुक आप अलग खरीदोगे तो आपका दो हजार रुपए का जो खर्चा होगा ढाई हजार तक चला जाएगा। उसमें भी गारंटी नहीं है कि पांच सौ रुपए की बुक आएगी भी या नहीं आएगी, और ये भी गारंटी नहीं है कि वो बुक पढ़ने के बाद में आपको कब अपना प्रोविजन पढ़ते दौरान केस लॉ याद करना है। लेकिन मैं आपको नोट्स ऐसे प्रोवाइड कराऊंगा हर एक केस लॉज के साथ में, कहां पे ये केस लॉ रेलेवेंट है, कहां पे नहीं है, कहां पे क्या अमेंडमेंट हुई है, कहां पे नहीं हुई है, ये सारी चीजें मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा।
तो इसीलिए मैं आपको बार बार एक ही बात बोल रहा हूं, ऐसे प्लेटफॉर्म चूज करना है, ऐसा टीचर अपना ऐसा मेंटोर के तौर पे चूज करना है जिसमें आपको लगे कि हाँ यार इस टीचर ने मेरे को बहुत अच्छे से अपना सीपीसी पढ़ाया है। और आप लोग अगर पुराने स्टूडेंट हो, अगर आपने मेरे से सीआरपीसी या अदर सब्जेक्ट्स में से पढ़े हैं तो आप लोग मेरा एक्सपीरियंस जानते होंगे पढ़ाने का। और अभी रिसेंटली मैंने एक सीआरपीसी का भी बैच अपना कंप्लीट करा था, वहां पे आप चेक करिएगा पुराने स्टूडेंट से अगर आपका कांटेक्ट हो तो आप पूछिएगा उनसे कि जो क्वेश्चंस मैंने कराए थे ना, पंजाब जुडिशरी का पेपर आया था, उसके अंदर केस लॉ तक, केस लॉ तक बिल्कुल बिल्कुल प्रिंट थे, बिल्कुल वही चीजें थी। अभी उत्तराखंड जुडिशरी का पेपर हुआ था, केस लॉ तक, प्रोविजंस तो छोड़ो, प्रोविजंस की तो मैं बात ही नहीं कर रहा, केस लॉ तक जो है वहां पे हमारे क्वेश्चन पेपर में बिल्कुल छप के आए थे, बिल्कुल सेम जितना मैंने आपको पढ़ाया था। तो मैं आपको केवल उतनी ही डोज दूंगा जितना आपका एग्जाम्स के लिए एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट के लिए जरूरी होती है, ठीक है। तो अगर आप लोग बैच ज्वाइन करना चाहते हो तो बहुत कम टाइम बचा है, याद रखना 50% मैं डिस्काउंट दे रहा हूं, सिर्फ चार हजार रुपए में आपको कंप्लीट लिमिटेशन एक्ट तक मैं आपको पूरा कराऊंगा, याद रखना, जो हमारे एग्जाम्स के लिए बहुत जरूरी होता है। तो वीडियो पसंद आई है, लेक्चर पसंद आया है और जो मैंने आपको गाइडेंस प्रोवाइड कराई है वो पसंद आई है, और आप अगर बैच ज्वाइन करना चाहते हो तो ऐप डाउनलोड कर लेना मेरा स्मार्ट एंड लीगल गाइडेंस के नाम से, आपको Google PlayStore के ऊपर ऐप मिल जाएगा। आईफोन यूजर्स के लिए भी ऐप आ जाएगा, लेकिन थोड़ा सा वेट कर लो, दो चार दिन और लगेंगे, ठीक है। तो आईफोन के अंदर भी मेरा ऐप लॉन्च हो जाएगा, बट आईफोन के लिए डाउनलोड कैसे करना है उसका थोड़ा अलग तरीका होगा, मैं आपको बता दूंगा। तो आप लोग मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, मेरा ऐप इंस्टॉल कर लो और बैच जल्दी से जल्दी परचेज करके अपनी सीट्स बुक कर लो, क्योंकि मैं कुछ टाइम में ऑफर बंद कर दूंगा, याद रखिएगा, क्योंकि मुझे भीड़ भीड़ वाले लोग नहीं चाहिए, मेरे को केवल क्रीम बच्चा चाहिए जो अपने कैरियर के लिए बिल्कुल फोकस्ड हो और जो अपना चाहता है कि हाँ यार मैं पढ़ के रहूंगा, याद रखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, ऐसी वीडियोस हम डेली बेसिस पे लाते रहेंगे ताकि आप तक मैं अपनी बात पहुंचा सकूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू, धन्यवाद।